Today I will going to tell you the some word which is definitely very important for the your examination. अगर मैं बात करूँ फर्स्ट वर्ड क्या है, आ, सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि जो आज का जो वर्ड है, ये देखिए मैं पेन लेता हूँ first of all and I take red pen. Infidel, infidel होता है क्या है? तो ये एक ऐसी चीज़ होती है या क्वालिटी होती है, the quality of being unfaithful, यानी कि मान लीजिए कि do not believe, do not in others god, या फिर आप बिलीफ भी बोल सकते हो किसी के, जैसे दूसरे के भगवान में या दूसरे के जो विचार होते हैं या किसी की चीज़ को बहुत ही होली मानता है, ठीक है, कैसा मानता है होली, तो उसमें क्या होता है कि दूसरा पर्सन उस चीज़ को मानता नहीं है, फॉलो नहीं करता, तो उसको बोलते हैं इनफिडल। क्या बोलते हैं? इनफिडल। अंडरस्टैंड? तो आपको ध्यान रखना है कि इनफिडल होता क्या है। तो इनफिडल समझ में आ गया होगा कि इनफिडल का मतलब है जब दूसरे को विश्वास ना करता हो, दूसरे गॉड में भी और दूसरे के विचारों में भी, तो वो इनफिडल हो जाता है। क्लियर हो गई वाला वर्ड, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरा अगर मैं वर्ड की बात करूं, रोकस। आप अगर न्यूज़पेपर पढ़ते हो, सुनो, अगर आप न्यूज़पेपर डिस्कस करते हो या पढ़ते हो तो आपको ऐसे वर्ड मिलने वाले हैं और exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रोकस का मतलब होता है अनप्लीजेंट साउंड एंड हर्ष, यानी कि शोर शराबा। सिंपल सी बात करूं, शोर शराबा या केओस मान लीजिए, ठीक है, इस तरह के जो वर्ड होते हैं, यानी कि शोर शराबा होता है बहुत ही ज़्यादा, तो उसको रोकस बोला जाता है, ठीक है। लेकिन वो कैसा होना चाहिए? अनप्लीजेंट होना चाहिए। जैसे कभी कभार शोर शराबा हम पार्टी में भी करते हैं तो वो एंजॉय के फॉर्म में होता है, तो वो वहाँ पर रॉकस नहीं लगेगा। जहाँ पर अनप्लीजेंट हो, ठीक है, वहाँ पर क्या लगेगा? रॉकस लगेगा। शोर शराबा होना चाहिए, अनप्लीजेंट भी होना चाहिए, जो बुरा लगे। क्लियर हो गया, ठीक है। अभी मैं इरेजर से इसको रब करता हूँ so that I can teach you the another word. Okay, just rub it and okay, everything is cleared. Now I'll take the another pen. Irk, irk क्या होता है? इर्क का मतलब होता है इरिटेट करना। क्या करना? इरिटेट, ठीक है। इरिटेट का मतलब जैसे कि सिंपल सी बात करूं, यू आर इर्किंग मी, इसमें बोल दूँ यू आर इर्किंग मी, ठीक है।
You are irking me, तुम मुझे परेशान कर रहे हो। क्या कर रहे हो? परेशान कर रहे हो, टीज कर रहे हो, ऐसा भी बोला जा सकता है। ठीक है, तो ये वाला वर्ड क्लियर हो गया, तो मैं इसको भी रब कर देता हूँ। ठीक है, ये लीजिए, रब हो गया। ठीक है, तो इसका Synonym की अगर मैं बात करूँ तो वो क्या हो जाएगा? इरिटेट। तो आप नोट डाउन कर लें। ठीक है, ज़्यादा नहीं, पाँच छः वर्ड ही लिखवाऊंगा। थॉट का क्या मतलब होता है? थॉट का मतलब किसी चीज़ को स्टॉप करना, प्रिवेंट करना या रोकना। ठीक है, रोकना या ख़राब करना, ऐसा भी लिख सकते हो। ख़राब, एक खराब, इस तरह से लिखा जाएगा। ठीक है, एक वर्ड होता है जिस्ट। जिस्ट का क्या मतलब होता है? जिस्ट बहुत ही अच्छा वर्ड है, वो मालूम होना चाहिए और मालूम ही होगा। ठीक है, I hope so अगर आपने पढ़ा होगा तो क्या लिखें? जिस्ट का मतलब होता है अ समरी, या फिर मैं इसको लिख सकता हूँ मीन। ठीक है, यानी कि इसका सेंस क्या है, समरी क्या है, जिस्ट क्या है। ठीक है, समझ में आ गया। तो जिस्ट समझ में आया, थॉट समझ में आया, यानी प्रिवेंट करना। इर्क का मतलब इरिटेट करना, रोकस का मतलब शोर शराबा, ठीक है, शोरगुल वगैरह। ठीक है, और कमोशन भी बोल सकते हैं इसको। ठीक है, ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं, तो जो जो वर्ड आते जाएंगे तो मैं बताता जाऊंगा। इनफिडल, ठीक है, क्वालिटी ऑफ बीइंग अनफेथफुल, ठीक है, अनफेथफुल पता चल गया। तो ये सारे वर्ड नोट कर लें और अच्छे से क्या करें आप, इसे नोट करें और याद कर लें थोड़ा थोड़ा। दूसरा, आप ना चैनल को लाइक ज़रूर किया करो, सब्सक्राइब तो करते ही हैं, ठीक है, जिसको अच्छा लग रहा है, और लाइक ज़रूर करो, क्योंकि लाइक करने से होता क्या है कि अच्छा लगता है ओबियसली कि हाँ हम मैंने जो मेहनत की है वो एकदम फ्रूटफुल है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye and take care.